सहज योग कोई आज की चीज नहीं है हजारों वर्षों से सहज सह माने आपके साथ और जव माने जन्मा हुआ ये योग का साधन आपके साथ जन्मा हुआ है माने जैसे एक जिवन तक्रिया है यह एक जीवन तक्रिया है, जीवन तशक्ति है जो हमारे अंदर कारियानुईत है अब हमें कहा जाता है, कि हम अमीबा से इनसान बन गए तो कैसे बनें? किस तरह से बनें? किसने बना रहा है? हमें तो कुछ पता नहीं किस तरह से बन गए? सहज बने जो एक आप बीज जमीन के अंदर लगा देते हैं उसमें जो अंकुर आता है वो सहज है उसमें आप कुछ कर नहीं सकते वो सहज है क्योंकि एक जिवन तक्रिया है जितनी भी जिवन तक्रिया है वो सहज है हमारा 666 लेना भी एक सहज क्रिया है गर हमें 666 लेने के लिए किताबें पढ़नी पढ़े और या तो किसी से सीखना पढ़े तो न जानें कितने लोग जी सकें इसी प्रकार कुंडलीनी की भी जो शक्ती है वो भी सहज ही में सहज में ही जागरूत होती है ये शक्ति अंदर हमारे अंदर नहित है हमारे त्रिकोणा का रस्ती में और उसे हम मुलाधार कहते हैं माने वो हमारे मूल जो की कुंदली नहीं है उसका आधार है अबसे पहले तो ये जान लेना चाहिए कि सक्ष है वो अपनी जगे है उसको हम बदन नहीं कर सकते हैं उसका हम बदन नहीं कर सकते हैं वो अपने जगे इस्ते रहा है बस हमें यही करना है कि हम उस सत्य सुष्टी को फुराब करें परमात्माने हमारे अंदर ही सारी व्यवस्ता की हुए उस सत्य को जानना अध्या वश्या है आज वनुष्या आप देख रहे हैं कि ब्रहमित इस कली जुग में भयका चला जागा उसको समझ में नहीं आता कि पुराने मूले क्या हो गए और कहां से कहां अब पहुचा और आगे का हमारा बविश्या जब वो सोचने लगता है कि हमारे बविश्य का क्या है क्या इसका इंतजाम है हुण्य की ढुंसी विवस्ता है कि जो आज की विवस्ता है जो आज तक मंश्स्री जिस स्थिती में पहुंचा है, वो स्थिती संपूर्ण स्थिती नहीं, क्योंकि वो एक में वो सत्य को नहीं जाना, केवल सत्य को नहीं जाना, हर एक अपनी मस्टिक से, जो समझ में आता है, उसे सत्य मांने करें. तो प्रकार के विचार हैं, एक तो विचार यह है कि हम अपने वस्टिक से जो माले, जिस चीज को हम स्थीक समझ ले, उसी को हम माले, लेकिन गुद्धी से सोची हुई, गुद्धी कुरेसर चीज सीवित है, कोई सोचता है, यह अच्छा है तो कोई सोचता है वो अच्छा है, और यह लेकर के सर्व आप सुनने से पहले अपनी बात करते हैं और इसी प्रकार पूरी समय कश्व कश्व कश्च चल रहे लिए. अब रही बात बुन लोगों की कि जो कोई न कोई बात को अन्दता पुर्वक मान गय रही है सोचके कि वही अब कोई इलाज ही नही है तो चलो यही कर ले. वही अन्दता पुर्वक मानी हुई बातें भी किसी काम की में यह ग्याद हो जाता है. फिर वही मुर्ता है उस और कि सत्य क्या है बही हमने तो इतनी देर तक है यह काम की और हमें कुछ लाप नहीं हुआ. तो कोई सत्यनाम की चीज है याने. यही सादक है, यही अस्ति सादक है, जो समझ गया है कि इस गुद्धी कुरस्सर जो हमने नाय लिये, जो हमने अपने अंदर विचार कायन किये थे, वो गलत, गलत सावित हुए, उससे हमें कोई फाइदा ने हुए। और दूसरा जो कि सोचता है कि इतने सालों तक हमने आखे बान करके जो जो गां किये, वो गां भी कोई लावता है। अब सत्य क्या है, हाला कि मैं जो आपको गता हुए, उसे आपको पुर से अंदर जैसे मानने ही लेना जाए। क्योंकि वही भालत हो जाएगी जैसे और लोग कुछ कहते है उसको आप मान लेकिने। किंतु अगर इसकी प्रचीती आजाए, इसका अनुभव आजाए। तब युड़ आप नहीं मानें तो इसका मितलब यह है जे आपको अपने साथ की इवालदारी नहीं रखिए। क्योंकि इसी में आपका लाग है। किसी से आप अपने धर गरहस्थी का और अपने समाच का, अपने देश का, और सारे संसार का इकित्साजी कर सेए। एक व्यक्ति में ये चीज मिलेगी, एक इंसान में ये चीज मिलेगी और फिर वो व्यस्टी माने सामुहिकता में फैल जाएगी। हमें सुनके बड़ी खुशुवी के लुपी में बहुत सारे गाहों से एक एक इंसान आया और वो सहाज योग की जोच पहा लेकिया। मैं यहां की बभू हूँ, मैं यहां शादी हो कर दुल्यन बन के आये कि और मैं सोझ भी नहीं सकती कि इस यूपी में सहाज में इतने लोग आ जाएगे। मुझा तो बहुती आश्चरी हो रहा था कि इसे हो सकता है। यहां तो लोग इतने अंदर्शद्दा से पुरित हैं और कुछ लोग इतने मकरूर हैं कि इसके बीच की यह जो चीज है, सहाज इसे कैसे प्राप करें। और आश्चर को देख करके बड़ आनन्द हो रहा है। नजाने कैसे आप लोग इस स्थिति में आये कि आप सहज को प्राप करें। मैं सोचती हू कुरु जनम के आपके बड़े कुन्य कर्म है। बहुत कुन्य कर्म से ही यह चीज़ सराप्थ होती है। यह तो बड़ी पुरानी किताब रुपमुनी निखी की नाडी गृंत उसमें उनों लिखा कि जो लोग आज गिरिकंदरों में परमेश्वर को खोज रहे हैं उसे प्राप्थ करेंगे कल जुग में। और कली जुग में जब उसे प्राप्थ करेंगे तब वो दुरहस्ती में बैठेंगे। वही बात आशित हो रही है। कि यह आपके पुरजनम के सारे जो कुछ भी महार्पुन्यत है यह वो आज फ़लित हुए हैं। ने तो मेरे बरस की बात लिए। जिस तरह से आप लोग यहां एकत्रित हुए मैं देख करके पहुत आश्चेश चलिए। अब नहीं बात हिए कि सत्य क्या है इसे मैं आपसे बतागी। सत्य है कि आपकी शरीर, बुद्धी, मनत, अपने संसकार, कुसंसकार और आपका हंकार। अजि कोई भूपादिया जो है आपकरता हैं। यह सारी भूपादिया सब व्यक्त है और चूठी है। आपकी सुछी है। यह सब पूर जहां क्या है रूप धरती माता पर्शचेश। यहां पर तो खेपी बहुत होती है और यह खेपी प्रधान देश। उत्तरप्रदेश है। यह खेती जो कराती है यह हमारी जमीन, हमारी माँ यह चुछी माता हमें यह सब चीजे सहज में ही दे देती है। एक वीच कोन पूरते हैं। तो उसमें सहज में फूला जाती है। यह रुत्वों को बदलने वाली कौंसी शक है। तो इस सारे सुष्टी में चारो तरफ पहली हुई। यह जो शक्ति है, यह जी शक्ति है। इसे की हम रुतंबराप्र क्या कहते है। यह कहिए, तो इसे हम रू कहते हैं। इसे ही हम परम-चैतन्य के यह शक्ति चैतन्य में है। यह सोचती है, समझती है, सुजन करती है, सारे कारियों को करती है। हमारे गुदे की धरतन भी यह ज़ाती है। पर सबसे अधिक इस शक्ति की जो विशेष्टा है वो यह कि यह प्रेम भरी है। इसमें असित प्रेम है। यह सारा कारिक प्रेम सिकती है। अब मैं कहूँ कि सत्य प्रेम भरी है। यह समझें आप किसी से प्रेम करते है। तो आप इस वक्ति के बारे में पूरा पूरा जान जेते है। पूरा सत्य आप जान जेते है। इसी प्रेम और सत्य पुर्नो एक ही चीज है। और जब आप सत्य को प्राप्ट करके हैं, तभी आप मन में शांती को भूरा लोगते है। शांती भी इस सत्य के दर्शन से अविए। तो यह सत्य जाजवल्य नहीं है। इसमें भणक नहीं है। इसमें कोई ऐसी तड़पाने की चीज नहीं है। बच्चे, शान तरस, शान तमय, आनंद दाई। और यह सब प्राप्ट करते की आपकी ख्षवता है। आपकी लियाकत है कि आप इसे प्राप्ट है। काणफुर जनंग के अलेक कर्मों के उनने लाप से यह आजा के आप पुचे हैं। और यह आपका हक बनता है कि इस योग को आप राप्ट करें। जब आप इस योग को प्राप्ट करेंगे, तो पहले तो आपको पहली वर्तबाई यह एंसास होगा। यह आप जानेंगे, आपको प्रचीती होगी अन्वह होगा, आपके उंडियों के उपर यह थंडी थंडी हवासी चलते हैं। और यह बड़ी सुख़ ऐसी थंडी हवा है। अभी शंकराचार्य ने इसे सली रम, सली रम का है। इसामसी ने इसे पूल ब्रीज अब भूली गोस्ट का है। मुहमब साब ने इसे रूह का है। तानाच साब ने इसे अलग निरंजन का है। अजि अने अने कुशेशनों से इसे अलग उत्त किया गया, इसको सजाया गया। पर उनकी बात जो है सब तक पहुशने के लिए जरूही था कि सब लोग भी तो कुशी हद तक पहुँचाय जाया है। इसे मैसूश करें। हम अगर कोई लखनों के बारें बताया है। कि लखनों ऐसा है, लखनों ऐसा है। तो भी अमे लखनों बेचाये तब तोन हम सभजें लखनों क्या है। इसी प्रकार इफनीभी बात आप इस महान शक्ती की कर ए तो सारी बात बात रहता। और बात करते करते। अज़ आद्मी उख जाता है सुखता है, यह क्या बात रही है। इसका तो कोई अर्थी नहीं और कुछ मिलता जुलता नहीं है, पूरी समय एक मनो रंजन सा होते रहता है, इसके लिए जो हमारे अंदर विशेश शक्री परमात्मान इसका पित की है, उसे कुंडली नहीं नहीं नाम से चाहते है। जितना इस परकारे हमारे इस महान भारतवर्ष में हुआ है और कहीं नहीं हुआ है। हाँ बाहर बहुत से द्रष्टा हो गए जिनों ने इसके बारे में लिखा है। यह भी बात सच है। लेकिन जितना फ़्लारे देश में स्पष्टारिक जया गया, उतना कहीं भी हुआ नहीं, क्योंकि हमारे देश के लोग शुरू सही अर्भ भ्यात्म है। और हमेशा जानना चाहा उनोंने, कि हम है क्या, हमारी हैसिएत क्या है, शक्सिएत क्या है, हमारा विक्तित्व क्या है। यह हमेशा जानने की Hindustaniya में चेष्टा की है, अनाधी काल से बारतिये लोग इसकी खोज में पड़े रहें। और जंडलों में गिरी कंदरों में जाकर के खोशते रहें, कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ। कि हजारों के तारात में हजारों लोग इसको प्राप्तिती और आप भी इसे प्राप्तिती। सबसे तो पहले कि जब कुन्यनी का जागन होता है, तो बिलकु सहस्च तरीके से होता है, और बीच का जो मध्यपत है सुशुन्ना उससे उप उजरते हुए प्रम्र अंद्रको छेती। आपको इस वामिय में बताया गया है, कि अपने अंद्रती नाडिया विशेष है, और उससे जो मध्यनाडी है, उसी नाडी के मार्ग से उंडरी निकाए चागन होता। विशेषता सर्चीज दुन्या की जो है, वो सभीन के तरफ कर ओड़ती है। सिर्फ आग ऐसी चीज है, जो उपर तरफ तरफ थी है, पर ये एकदम शान्त आग, एकदम शान्त इस आग में शान्ती बरियोगी है, क्योंकि ये बड़ा बारी परमात्मा का चमकतार है। और जब ये उपर चड़ती है, तो अपने आप चक्र कुछते हैं, और आप को इसमें कुछ कर लेता है। सहज, जब आप बीच को लगाते हैं, तो क्या आप इस पुछी माता को कुछ पैसा ऐसा देतें, उसको कही नवसकार करतें। वो तो उनका धर्म है, कि कोई भी चीज जो उनके उदर में आये, उसको पनपा दे, और ये धर्म पीच में भी है, कि वो पनप चाता है। वो भी अंकुरित हो जाता है अपने आप, इसी प्रकार आप के अंदर भी, सब के अंदर, किसी भी जाती, किसी भी धर्व, किसी भी देश, किसी भी लेस के लोगों में, ये नहीं कह सकते कि कुनलीनी नहीं, अब पैसत देशों में, हम काली कर हैं, अब बड़ा आश्चर है कि रष्या में, जैसे आप लोग इतने बैठे हैं, ऐसे लोग वहाँ एक एक गाहों में हैं, पतानी इन लोगोंने, जिनोंने कभी भगवान का नाम में सुना, इनको तो किसी भगवान का क्या, जो बड़ा किसी ऐसे आध्मी का भी नाम लेना मना था, जो भगवान की बात था, लेकिन मेरे स्क्याल से एक्डम साह रुखी, व्यक्तितों की बातिशी, इस पर सह्योग बहुत चल्दी चलगया, और इतने चलदी चलगया, और इतने हदारों के तादार हुचा है। और आप लगों तरफ देके मुझे इसलिए आश्चिर होता है कि मैं देखती थी पहले यहां पर लोग उनको मजा किस चीज में आप रहा है। और बड़े हैरानी की बात है कि वो सब जिसमें इंको बदाता छोड़ चाहां कि आप साहज में समुकराई। और वो जो मजाने की चीज़ थी वो सब वो सब स्वयन को नश्ट करिया है। आज अमरिका में भी एहां है। कि वो लोग कहते हैं कि हम तुचाते क्षण खण हम आनन वे हैं और क्षण शड़ में आप अपने को मिटाने की और साह करें। तो कौंसा आनन्द आएगा आप तो कुट्यू के ओर जा रहे हैं सर्वनाश के ओर जा रहे हैं तो आपको आनन्द कैसे हासे। लेकि उंकी खोपनी में बात जाती नहीं आप से मुता हूं। हम लोग हाला की बहुत सीजे सादे हैं, करीपी हैं लेकिन मेरे क्ष्याद से हमारे अंदर सुग्ति हूं लोग से बहुत सादे हैं। वो तो मूड है लोग है, उंकी समझ में हाते हैं। जो संस्रुति है वो इतनी उंची है कि सहाज में आने पे बाद आप दीरे दीरे समझ लेंगे कि ऐसी संस्रुति है यह जिसमें सिवाय मनुष्य परमात्मा की ओरुखे और इस योग में बढ़े और कुछ होई नहीं सकता। यह नहीं है कि कोई आप चीज छोईए और जंगल में जाके बैठी है कि सन्यास लिजिए यह भूखे मरिये इस तरह की बेकार चीज सहाजोग में कोई ज़र्वत नहीं क्योंकि यह बाहिय में सब्सक्ता। बूखे मर ले की बहुते लोग भूखे मर्य, कि बूखे मर्य रहते हैं यह नहीं И्थमृ नारत मुणी मैं बूखे सब्सक्या लगान के लोग नहींए कि हंदुस्तां के लोग इके भूखे कि लेट है तो उनका उइसने भूखे उसके अब जरूरत नहीं, आप जैसे कि आप एक सुड़ी से चड़के दालान में पहुंचे हैं, तो आएए, तश्रीफ लाएए, अंदर बैठिये, बजाएए इसके कि आप सुड़ी भी अटक के बैठियों, आप उपर चना ही नहीं चाहते हैं। इसी प्रकार एक तरशी य हुजारो लो कई पार होने माले हैं उजारो का ஐ लोकपार होने माले हैं। और जिनको यह मिनना है उंको मिलना ही है। कोई ंप तो। ऑ इस बात को, जर मैं आप से कह रहे हूं, तो वो इसलिए नहीं कि मैं सुष्ति हूं, कि ऐसके बड़ी-बारी गोशना है। यह बिलकुल सत्य है, कि यह चीज आज इतनी घटित हो रही है, इतने बेशों में जो इंक्तम, जो जोर में ठली भूत हो रही है, इसके पीछे में कोई न कोई समय की भी विशिष्ष्ता है, और यह समय एक घोर कली में ऐसा आया हुआ है, जहा मुश चाहता है कि सत्य कूप्र अब सत्य के प्रकाष में क्या क्या हो सकता है, पहले तो सत्य के प्रकाष में जो असत्य है उसे आद्म सहज में छोड़ा है, जैसे कि एक सांप है आपके हाथ में, रहत अंदेवी, और आपको भाईनी दे रहा है, और आप जिद्नी है, और कोई कैल कि तुमारे हाथ में सां यह तो रसी है, इसे मैंने छोड़ साथ और आप पकड़ी रहेंगे उसको, और जरावसा भी प्रकाश आजया है, तो आफ वरण छोड़ देगी। तो यह सबकता आपके अंदर है, सिर्फ यह तरिक अंदापर है। बहुत से लोगे हजारे लोगोने मुझे एथा परदेश में कि ऐसी ऐसी चीजे इसे कि हम विषयली, जहलीली कहते हैं, खाना केपनों से चोड़ी है। हर तरह की जो चीजे खंको नष्ट कर रहे हैं वो सब चोड़ी है। बहुत से लोग चाहते हैं नष्ट करें इसको खत्म करें एकि ने खत्म करका पाते हैं। वजही है कि उनके अंदर वो समर्थता नहीं। समर्थता मतलब है आप जो है वो आपका अर्फ बना आ जाए। अनि यह कि अगर आप आत्मा बन जाए तो अपने आप यह सब चीजे चोड़ के बाद आए। अब आपके बच्चों को देखिए बहुत शिकायते मेरे पास आई की बच्चे भी बढ़ जाए। एक बार सांज मेने आई है। एक साव है। उका लड़का पड़का लिखा नहीं था। तो मेरे पास आई मेने का जागरुची करो तो रस तेखो तो के और वो फर्स आया सक्य भीच में। यह होता है। यह साक्षा था। इसकी वज़े यह कि हम अपने मस्टिक के किने हिस्से में काम कर सकने बहुत तोड़े इस। और कुंड़े जागरन से जो प्रकाष हमारे मस्टिक में फैलता है। उससे हम असादर अगुदिवान जाए। उससे हमारा चित जो है वो अतनत शुद्ध हो जाता है। तो ऐसे कि जो चित बार बार दर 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 दौड़ता था। वो एकम शान थोके एकात्रम जाता है। इसलिए कोईसा भी कारी हम बहुत अच्छी से पसे। किसी भी कारी में हम प्रविण हो सके। इस देश्वे तो खेती बहुत है। हमने खेती पर प्रेवक करके देखें कि जो हात में चैतनी के लड़िया आएं। इससे गर कोई पानी को आप चैतित कर दें। तो वो पानी जो है। उससे दस कुना पसल अच्छी आए। और हाइबिड सीट की जितनी आती है। उससे कहीं अधिक नन हाइबिड सीट की आती है। नन हाइबिड सीट कर आप लिजिए और वो लगाईए। कोई खाज जाने भी जोड़गे कुछ नहीं। आप देखेगा कि हमने सूरज का फूल इतना बड़ा एक दो फूट का डामिटर का सूरज का खूल निकला। बहुत से निखेए। उसको उठाना भूसकी है। एक आजम इसको उठाने सकते है। बहुतों ने कहा कि यह तुलिप्स होई ने सकते। हमने तर सा देखाने। हमारे जो खेत है। उसमें हर करेकी चीज हो रही है और हमने ऐसे देखारे कि यह चीज होने सकती। लेकिन बड़े पैमाने पर और बहुत अच्छी बहुत ही अच्छी जिसकी क्वालिटी है। ऐसी चीजे होती है। और यह हमारा गेश पूरा ही कृषी प्रदा है। इसके लिए बहुत ही यह फाइडी की चीज है। जो लोग सहाजयोग में आगे हैं, उनकी खेती बारी हो, उनके धर के जानवर, उनके धर के सारे प्रश्न, उनके समाज के सारे प्रश्न एकम से हाले है। आज हम उस्तार पर खड़े हैं, कि अगर आप मुर कर देखेंगे नहीं, तो थाई में आप लोग रिजाएं। यह हमें मालू है। अब जब यह अपने को मालू है, तद थोड़ा सा मुर करके इसे स्विकार करना है। इसे आपको कोई पैसा नहीं देने का, आप इस दमीन को कितना पैसा देते हैं, जो आपको फल फूल दे रही है, इसे प्लकार इसके आपको कोई पैसा नहीं देनेता, आपको कोई खर्चा नहीं कर देता, कहीं कोई आडंबर नहीं, कोई पूखा नहीं, कुछ नहीं, विस इसके थोड़े से क्यान को प्राफ कर लेना चगे ही हमारे चक्र क्या है और इस चक्रों मे कौन सी हामी है और कौन सी तरामी जब आपको ये चीज प्राफ होी तो आप देखेंगे कि आपके हाथ में थंदी-थंदी हावास याले लगा और यह उंडियों के आखरी हिस्से में यह सब कहते हैं कि इस इंपथाटिफ नवर सिस्टम है, यहाँ आपको महसूस होगी। इस पर आपको महसूस होगा कि आपके कौन से चक्र को पते हैं। पन्ति, έठ और साथ यह वह हमारे प्रेट साइड के हैं और इस ही प्रकाँ लवते हैं। और झो हमारी रैट साइड हैं वह हमारी काल Despite Your être Hadjavaanda यह बनाती हैं, यही यहीोदिति इस प्राफ्चा के हैं। ने जी हित पता इस 있죠 हैं जी जी हृ। हमारी इच्छाएं ये सब कुछ इनको चलाने की इसको तरना चाहिए की भावना का कुछ भव करने वाली ये शक्ति यप्सायोटी इस प्रकार हमारे अंदर ये दो शक्तियां और बीच में को ये शक्ति है वो आप पे उठाएंगी अब बिल्कुर थोड़ा सा और चलने की ब करव एक प्रमार अंदर पुर जाएगा और चारो थार्म आप पईयेगा कि एक्डम से भावि हुई कि एक प्रच्छन परमात्मा की शांत्रम शक्ति है आप ते अदर उताएंगी पुरजनम के आप बहुत आसा है। इंगुस्तानियों को पार कराना बहुत आसा है। क्यों कि पुरजनम के आप बहुत बड़े विए लोग रहेंगे, तभी इस पुन्यपुमी में आपका जन्म है। इसमें कोई शर्थ क्यों कि वाके में मैं देखा है। कि इतना आसान हिंदुस्तानी मकवर कराना है। अब आपको नहीं करना है। जैसा मैं बताती हूँ, कि आप जो लोग कर कुर्सी पर बैठी हैं तो आपने कीटें उताहें। और बोनों को और बैर अलग अठी है। नीचे बैठें लोग ठीक पर तो भी जूते उताहें। कि तरस्ता देएं। अब अपना राइट हैंड मेरेओर करें। महिसले राइट और लेट करें। अपने जेश में इसको अलग-अलग नाव है। अपने जेश मेरेओर करें। राइट हैंड मेरेओर करें। और लेट हैंड जो है। वो अपने तालू के ओपर। तालू ज़ना के जब हम अच्चे थे, तो यहां की जो जो श्मिक दहर्दी थी। इसे की फंतिने बोन इर्या थे जो। उस तालू के ऊपर अधार की ऊपर में आपने प्षाइंड आपने राइट हैंड ज़ने तब और सर को जब आगे। अब देखें के इसमे से आपकी के अंदर से ब्रमर अंदर इसे कहते हैं आपने ब्रमर का रंदर याने ब्रमर का शेख जो। इसके अंदर से थंदी या गरम हवा आपी के सर के अंदर से आ रही है क्यों। लेखेंगे, सब जुका के लेखेंगे। जर आपने अपने को मात नहीं किया, अभी तक आपने दूसरों को भी मात नहीं किया, तो इक गरम-गरम हवाई देखेंगे। अब खिर से लेखेंगे, अब खिर से लेखेंगे, और राइट लेखेंगे। सर जुका के देखेंगे, कि ठंडी या गरम हवा आ रही है कैंसर में से। आपको चाहिए कि अपना हाथ तरा उपर नुचे साइट में भूमा के देखेंगे, क्योंकि कभी-कभी किसी को बहुत दूर से बाहर की ओराती। लेकिन सर को चुनाने सर से उपर अधांत्री हमारे माराथी भाषा में कहते हैं अधांत्री। अब फिर से राइथ हैं, हमारे और करिये सर जुका के और दिखिये ठंदी या गरम हवा तो भी आ रहे हैं। महारे से जाए हैं अधा मारे से था रहे हैं, आप नहीं नहीं थी हा रहे हैं। अगर आप मास रधें अपने को और दूसरों को तो फी छनदी आने रहे हैं। बहुत छनदी नहीं आती है। इसको आदी शंतर आशार कॉनियां ईес्पंदा दाय। अब दोनों हाथ आकाश कि और उठाकी और सर पिछे जुखा कि पुछिए की माँ ये क्या परमचैतन्य है तीन बार पुछिए क्या माँ यही वो परमचैतन्य है और मुसल्मान होंगे, पुछे, रूम है, इसाहिम होंगे, तो पुछे, कि यही होली गोस्त की कुछ ब्लीज है, तीन बार पुछे, यह कर्मात्मा की प्रेंटी शक्ति, अम हाट पुछे लिजे, हाट मीचे लेकर, दोनों हाट मेरे और करिए। और निर्विचान होके मुझे देखी, बिल्कुल निर्विचान होके मुझे मेरे और देखी। किसी किसी को नीचे से गर आ रहे हो तो उसको उपर उठा सके इसकर। किसी किसी की अधिए। अब दिंजिल लोगों के वूलियों में या तल्वे में, हाथ में, या सर से थनी हवाई लोग, या करम को सब लोग तोना हाथ कूपर करें, सचाई के साथ। आपको मेरा अननत अशिब अननत अशिब ओ eld 플ेस से यापक नहीं काने को साथ। वाओ, प्या करादे लोग! झाल झाल